हवा किन पदार्थों से मिलकर बनती है? हवा अनेक वायुओं का मिश्रण होती है। उसमें नाइट्रोजन नत्र वायु, ऑक्सीजन प्राण वायु, कार्बन डाइऑक्साइड कर्ब वायु तथा पानी की बूंदें मौजूद होती है। अब हम एक आसान सा प्रयोग करते हैं जिससे यह सिद्ध हो जाएगा कि हवा में पानी की बूंदें रहती है। एक स्टील का गिलास लीजिए, गिलास में बर्फ के टुकड़े भर दीजिए। अभी वो गिलास टेबल पर रखिए। गिलास के बाहरी हिस्से का निरीक्षण कीजिए। गिलास के बाहरी सतह पर छोटी पानी की बूंदें दिखाई दे रही हैं। क्या आप बता सकेंगे ऐसा क्यों? बर्फ के टुकड़ों के कारण गिलास के बाहरी हवा का तापमान कम हो गया, या हम कह सकते हैं कि गिलास के आसपास की हवा बर्फ के कारण ठंडी हो जाती है। इस कारण गिलास के आसपास जो हवा होती है उसमें मौजूद भाप द्रव रूप में बदल जाती है। हम ऐसा कह सकते हैं कि हवा ठंडी हो जाती है और हवा में जो पानी की भाप होती है उसका द्रवीकरण हो जाता है। इस कारण पानी की बूंदें गिलास के बाहरी सतह पर जमी हुई दिखाई देती हैं। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने इसी संकल्पना का उपयोग कर पीने का पानी उपलब्ध कराया है। मशीन द्वारा पानी का निर्माण। एरो इंडिया 2019 में भारत इलेक्ट्रॉनिक्स ने हवा से जल का निर्माण करने वाले वातावरणीय जल जनरेटर अर्थात एटमॉस्फेरिक वाटर जनरेटर का खुलासा किया है। इसी प्रकार की प्रक्रिया के कारण ठंड के मौसम में घास पर ओस जम जाती है। हवा में बाष्प का प्रमाण आर्द्रता के आधार पर नापा जाता है। बाष्प की अर्थात आर्द्रता की मात्रा अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग होती है। कभी-कभी किसी जगह पर दिन के भिन्न-भिन्न समय पर भी आर्द्रता के स्तर भिन्न-भिन्न हो सकते हैं। जब हवा का तापमान कम होता है तब हवा की बाष्प पकड़ने की क्षमता कम रहती है। इसी कारण सर्दियों में हम सुबह ओस देख सकते हैं लेकिन दोपहर में नहीं देख पाते। ग्रीष्म ऋतु की अपेक्षा वर्षा ऋतु में कपड़े सूखने के लिए अधिक समय लगता है। ग्रीष्म में हवा गर्म होने के कारण गीले कपड़ों में मौजूद पानी की भाप जल्दी हो जाती है और कपड़े जल्दी सूख जाते हैं। वर्षा ऋतु में गीले कपड़े सूखने में देर लगती है क्योंकि पानी का भाप में बदलने का कार्य धीमा हो जाता है। बाष्प की मात्रा अर्थात आर्द्रता नापने के लिए हाइग्रोमीटर इस उपकरण का उपयोग किया जाता है। आप कमरे के एक कोने में खड़े रहिए, आपके दोस्त को दूसरे कोने में खड़े रहने के लिए कहिए।
एक सेंट अर्थात इत्र की बोतल खोलिए। अब अपने दोस्त से पूछे, क्या उसे खुशबू आ रही है? आपका दोस्त जरूर हाँ में जवाब देगा कि सुगंध आ रही है। क्या आप बता सकते हैं कि आपके दोस्त को कमरे के दूसरे कोने में खड़े होने के बावजूद खुशबू किस प्रकार आई होगी? कमरा हवा के अणुओं से भरा हुआ है, वे निरंतर इधर-उधर घूमते रहते हैं। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि हवा के अणु निरंतर यादृच्छिक गति से घूमते रहते हैं। इत्र के अणु भी इसी प्रकार हवा के साथ इधर-उधर घूमने लगते हैं। इसी वजह से भले ही आपका दोस्त कमरे के दूसरे कोने में क्यों ना खड़ा हो, उस तक खुशबू पहुँच जाती है। होली के त्योहार पर रंग खेलने की खाली पिचकारी लीजिए। पिचकारी के पिछले दस्ते को खींचे और बेलननुमा आकार की पिचकारी में हवा जाने दें। दस्त को छोड़ दें और अब देखें कि क्या वो हिलती है या उसी स्थिति में बनी रहती है। आपने दस्त को जिस स्थिति में रखा है वो उसी स्थिति में रहता है। अब पिचकारी का मुख अंगूठे से बंद कीजिए और पिस्टन पीछे खींच कर रखिए। निरीक्षण करें, पिस्टन धीरे-धीरे अंदर की ओर जाना शुरू हो जाता है और थोड़ी देर के बाद रुक जाता है। क्या आप बता सकते हैं ऐसा क्यों हुआ होगा? जब हम पिचकारी का मुख अंगूठे से बंद करने के बाद हम पिस्टन को पीछे खींचते हैं, तब हवा के अणुओं के लिए पिचकारी में ज्यादा जगह बनती है, पर बाहर के हवा के दबाव को संतुलित करने के लिए पिस्टन अंदर की ओर जाता है। क्या आप बता सकते हैं कि ये हवा का दबाव क्या है? हम ये जानते हैं कि हवा के अणु यादृच्छिक गति से निरंतर हलचल करते रहते हैं। जब ये अणु किसी सतह पर आघात पहुंचाते हैं, तब वे उस सतह पर दबाव निर्माण करते हैं। अब हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि जब पिचकारी का मुख बंद होता है उस समय क्या होता है। पिचकारी का मुख बंद होने के कारण पिचकारी में हवा प्रवेश नहीं कर पाती। इस कारण हवा के अणुओं को हलचल करने के लिए बहुत जगह मिल जाती है। इसी कारण वे पिचकारी के भीतरी दीवारों पर कम बार आघात करते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप कम मात्रा में दबाव निर्माण होता है। इसके विपरीत वे बार-बार पिचकारी की बाहरी दीवार पर आघात करते हैं, इसलिए बाह्य हवा का दबाव ज्यादा रहता है। पिस्टन बंद होने के कारण हवा के अणुओं को कम जगह प्राप्त होती है, जिस कारण अंतर्गत हवा के दबाव का संतुलित बनाए रखने के लिए हवा के अणु सतह पर अधिक बार आघात करते हैं। आप ये प्रयोग इंजेक्शन की सुई रहित सिरिंज इस्तेमाल करके भी कर सकते हैं। सारांश, हवा अनेक वायुओं का मिश्रण होती है।
उसमें नाइट्रोजन यानी नत्रवायु, ऑक्सीजन यानी प्राणवायु, कार्बन डाइऑक्साइड यानी कर्बवायु तथा पानी की बूंदें मौजूद होती है। बाष्प की अर्थात आर्द्रता की मात्रा अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग होती है। बाष्प की मात्रा अर्थात आर्द्रता नापने के लिए हाइग्रोमीटर इस उपकरण का उपयोग किया जाता है। पूछे हुए सवालों के जवाब दीजिए। हवा के कौन से घटकों का उपयोग वनस्पति प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के लिए करते हैं?